तो यहाँ पे आज हमने बनाया है whitesauce pasta और ये पास्ता हमने बिना चीज़ के बनाया है, बिना बाहर से हमने वाइट सॉस लाए बनाया, घर में ही हमने वाइट सॉस बनाया है और बहुत ही टेस्टी बना है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो hello friends, welcome back to R shweta kitchen. चलिए आज हम बनाते हैं बिना चीज़ के whitesauce pasta जो कि बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए एक पैन लिया है, इसमें हम डालेंगे दो ग्लास पानी। तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर दो ग्लास पानी डाल दिया है। अब हम फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसमें एक अच्छा सा बॉयल आने देंगे। पानी हमारा जब ये देखिए पानी हमारा खूब अच्छे से बॉयल हो रहा है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक कप पास्ता। यहाँ पर एक कप पास्ता मीन्स ये मेजरिंग कप होता है ना, मैंने उससे एक कप लिया है। आप घर का कोई भी कटोरी कप सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे इसे हम बॉयल होने देंगे। देखिए यहाँ पे मैंने ना ऑयल नहीं डाला है, बस मैंने हल्का सा नमक इसके अंदर डाला था, वो मैं इस आपको दिखाना भूल गई। अब यहाँ पर देखिए जैसे ही ये पकेगा ना, ये इसकी क्वांटिटी डबल हो जाएगी और ये सॉफ्ट भी हो जाएगा। तो यहाँ पर पास्ता हमारा बहुत बढ़िया से पक चुका है और इसे मैंने ठंडे पानी से वॉश कर लिया। अब इसे हम रख दे, रख देंगे एक साइड में। अब यहाँ पर देखिए एक पैन लिया है, इसमें हम डालेंगे बटर या फिर घी। तो यहाँ पर मैं बटर का यूज़ आज नहीं कर रही हूँ, मैं घी का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने डाला है एक बड़ा टेबल स्पून घी। इसके अंदर हम डालेंगे हाफ़ चम्मच जीरा, साबुत जीरा ऐड करेंगे और यहाँ पर हम डालेंगे मिक्स हर्ब या फिर ऑरिगेनो हो तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। और इन दोनों को हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है। और यहाँ पर वन टीस्पून ही मैंने ऑरिगेनो सॉरी मिक्स हर्ब लिया था। अब यहाँ पर हाफ़ टी स्पून हम डाल देंगे गार्लिक ग्रेट किया हुआ और हाफ़ इंच हम डाल देंगे अदरक, वो भी ग्रेट किया हुआ ही डालेंगे। अब इन दोनों को हल्का सा हम सौटे कर लेंगे। फ्लेम यहाँ पर आपकी लो होनी चाहिए, फ्लेम हाई नहीं होनी चाहिए। आप देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे एक मिर्च। ये देखिए मैंने इस तरीके से कट कर ली है, इसे भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर मैंने कुछ वेजीज ली हैं, तो मैंने एक शिमला मिर्च को इस तरीके से कट कर लिया, आप देख सकते हैं। एक मैंने ले रखी है मीडियम साइज़ की प्याज, इसे भी मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। और एक टमाटर, और टमाटर का जो बीज का पार्ट होता है ना, वो हमने निकाल दिया है। अब इसको हम कुक कर लेंगे। और हाँ, सब्ज़ी में हल्का सा क्रंच रहना चाहिए, तो आप इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार स्टर करते हुए फ्राई कर लीजिए। इसे हमें ढक के नहीं पक, पकाना है। अब इसमें हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ पर वन फोर टी स्पून मैंने नमक ऐड किया है, सॉल्ट। अब इसे हम फिर से स्टर करेंगे। और इसे देखिए मैंने कवर नहीं किया है, मैंने इसे इस तरीके से स्टर करके ही पकाया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है, तो अब ये हो चुका है। अब इसे हम निकालेंगे एक अलग प्लेट में। और सेम पैन देखिए, सेम पैन मैंने लिया है। अब इसमें हम डालेंगे फिर से घी। तो यहाँ पर मैंने टू टीस्पून घी का यूज़ किया हुआ है। अब इसमें हम डाल देंगे टू टेबल स्पून मैदा। तो आज हम whitesauce pasta जो बनाने वाले हैं ना, उसका मेन इंग्रेडिएंट्स मैदा ही है, मीन्स सारा खेल इसी का है। तो अब इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे, गैस की बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें इसे भूनना है और इसका कलर भी चेंज होगा और आप हल्का सा देखेंगे ना तो इसका जो है स्मेल भी चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अब मैंने लिया है दूध और यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर हम दूध डालते जाएंगे। तो यहाँ पर एक कप मैंने दूध का यूज़ किया है, आधा मैंने धीरे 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 करके डाला है और फिर से आधा डाला है। और इसमें हम डाल देंगे बटर। अगर आपके पास बटर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और अभी इसमें हमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस इसको लगातार स्टर करते हुए पका लेना है। और यहाँ पर फ्लेम को आपको मीडियम रखना है। अब ये देख सकते हैं आप लोग, ये काफ़ी थिक हो चुका है और हाँ, मैदे का भुनना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर देखिए जो वेजीज़ हमने फ्राई करके रखी थी वो भी ऐड कर देंगे। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि वेजीज़ को हमें पूरी तरह से कुक नहीं करना है, फिफ्टी परसेंट करना है। और फिर जब ये हम इसके अंदर डालेंगे ना तो भी हमारी सब्ज़ी कुछ कुक होगी, तो इसीलिए हमें अपनी सब्ज़ी में हल्का सा क्रंच रखना है। तो आप फिफ्टी परसेंट फ्राई कीजिए और ट्वेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट आप जो है इस सॉस के अंदर इसको कुक कर लीजिए, तो हल्का सा इसके अंदर क्रंच रहेगा। अब यहाँ पर देखिए ये ठीक हो चुका है। अब जो हमने रखा था पास्ता बॉयल करके उसे भी इसके अंदर डाल देंगे। और हाँ, अगर आपको ज़्यादा जो है लिक्विडी चाहिए तो आप थोड़ा सा पहले डाल सकते हैं। मैंने ड्राई बनाया है, आप देखेंगे बाद में। अब यहाँ पर देखिए इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और बस सब्ज़ी भी रेडी थी, पास्ता भी रेडी था। तो अब यहाँ पर इसे हम सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए छोड़ेंगे इसी तरीके से। अब यहाँ पर देखिए पास्ता हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब क्या करेंगे, अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी धनिया। वो ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना आप टोटली इसे स्किप कर सकते हैं। इसमें धनिया का कोई भी रोल नहीं है, बस डालने से थोड़ा सा सुंदर लगता है। और अब यहाँ पर इसे हम निकाल लेते हैं एक अलग प्लेट में, सर्विंग प्लेट में फटाफट से सर्व करते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा सबको। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्रीमी बना हुआ है, बहुत क्रीमी दिख रहा है और खाने में तो पूछिए ही मत, बहुत ज़्यादा टेस्टी था। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको मार्केट से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। आपके घर में जो भी है आप उससे ही बहुत आराम से white sauce pasta घर में बना सकते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पर इसके ऊपर मैंने डाल दिया है चिली फ्लेक्स और यहाँ पर मैंने यूज़ किया है ओरिगेनो, तो इसे मैंने इसे डेकोरेट भी कर दिया है और इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर बिल्कुल रेडी है ये और इसे ज़रूर एंजॉय कीजिएगा फिर। और हाँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.